सन 1998 में कोलोंबिया यूनिवर्सिटी में एक अध्यन किया गया पांचवी क्लास में पढ़ने वाले बच्छों को दो गुरूप में बाटा गया फिर उन्हें एक पजल सॉल्फ करने के लिए दिया गया पजल सॉल्फ करने के बाद उन्हें ये कहा गया कि उन्होंने इसे काफी अच्छे से सॉल्फ किया पहले ग्रुप को कहा गया कि आप इसे इसलिए अच्छे से सॉल्फ कर पाएं क्योंकि आप सब बहुती स्मार्ट हो और गौड गिफ्टेड हो और दूसरे ग्रूप को कहा गया कि आप सब इसे इसलिए अच्छे से solve कर पाएं क्योंकि आप सब बहुती महनतियों आपने बहुत महनत किया फिर उसके बाद दोनों ग्रूप को तीन और पजल दिये गएं एक आसान दूसरा थोड़ा मुश्किल और तीसरा बहुत मुश्किल पहले ग्रूप जिसे ये कहा गया था कि आप सब बहुती स्मार्ट और गौड गिफ्टेड हो उन्होंने ज्यादा समय इजी पजल को solve करने में लगाया और साइधी कोई मुश्किल पजल solve किया जब उनसे ये पुछा गया कि क्या आपको पजल solve करने में मज़ा आया तो उन्हें motivation की कमी दिखी और उन्हें कुछ खास मज़ा नहीं आया दूसरे ग्रूप जिसे ये कहा गया था कि आप सब बहुती महनती हो उन्होंने ज्यादा समय मुश्किल पजल को solve करने में लगाया और उसे solve भी किया जब उनसे ये पुछा गया कि क्या आप सब को puzzle solve करने में मज़ा आया तो उन्हें ज्यादा motivation पाया गया और उन्हें काफी मज़ा भी आया दोस्तो इसे locus rule कहते हैं इसे दो हिसो में बाटा गया है पहला external locus of control और दूसरा internal locus of control इस अध्यन में पहले group का control बाहर था क्यूंकि उन्हें ये कहा गया था कि आप सब बहुत smart और God gifted हो इसलिए उन्होंने मुश्किल पजल को solve करने के लिए मेहनत नहीं किया और दूसरे group का control उनके अंदर था क्यूंकि उन्हें ये कहा गया था कि वो बहुत ही मेहनती है और इसलिए उन्होंने मुश्किल पजल को solve करने के लिए मेहनत किया और उसे solve किया दोस्तो अगर आपको जीवन में सफलता पानी है तो आपको भी अपना पूरा कंट्रोल अपने हाथ में लेना होगा आपको ये विश्वास करना पड़ेगा कि प्रॉब्लम चाहे जितने भी बड़ी हो आप उसे अपनी मेहनत के दम पर सॉल्व कर सकते हैं अगर आपका कंट्रोल आपकी अंदर है तो फिर आपको कोई भी प्रॉब्लम रोक नहीं सकती आप कोई भी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे थेंक्यू फर वाचिन दोस्तो वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल जरूर सब्सक्राइब करें